साथियों, हमारे सास्त्रों में कहा गया है, त्याज्यम न धैरियम, विदुरे अपिकाले, अर्थात, कठीन से कठीन समय में भी हमें धैरिय नहीं खोना चाहिए. किसी भी परिस्तीती से निपटने के लिए हम सही निर्णय लें, सही दिशा में प्रहास करें, तब ही हम विजय हासिल कर सकते हैं. इसी मंत्र को सामने रख कर, आज देश दिन रात काम कर रहा है. बीते कुछ दिनों में, जो फैसले लिये गए हैं, जो कदम उठाए गए हैं, वो स्थिती को तेजी से सुधारेंगे. इस बार कोरोना संकट में देश के अनेक हिस्से में, ऑक्सिजन की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ी हैं. इस विशे पर तेजी से और पूरी सम्वेदन सिल्टा के साथ काम किया जा रहा है. केंद्र सरकार, राज्य सरकारे, प्राइबेट सेक्टर, सभी की पूरी कोशिश है कि हर जरुरत मन को ऑक्सिजन मिले. ऑक्सिजन प्रोडक्शन और सप्लाई को बढ़ाने के लिए भी कई स्तरों पर उपाई किये जा रहे हैं. राज्यों में नए ऑक्सिजन प्लांट्स हो, एक लाग नए सिलिंडर पहुंचाने हो, और द्योगी इकाईयों में इस्तिमाल हो रही ऑक्सिजन का मेडिकल इस्तिमाल हो, ऑक्सिजन रेल हो, हर प्रयास किया जा रहा है. साथियों, इस बार जैसे ही कोरोना के केस बड़े, देश के फार्मा सेक्टर ने दवाईयों का उत्पादन और बढ़ा दिया है. आज जन्वरी फर्वरी की तुलना में, देश में कई गुना ज्यादा दवाईयों का प्रोडक्शन हो रहा है. इसे अभी और तेज किया जा रहा है. कल भी मेरी देश की फार्मा इंडिस्ट्री के बड़े जो प्रमुक लोग हैं, उसके जो एक्षपर्ट लोग हैं, उनसे बहुत लंबी चर्चा हुई है. प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए हर तरीके से दवाईयों की मदद ली जा रही है. हम सौगफाग्य साली हैं, कि हमारे देश के पास इतना बड़ा मजबूत फार्मा सेक्टर है, जो बहुत अच्छी और तेजी से दवाईया बनाता है. इसके साथ ही अस्पतालों में बेड की संख्या को बढ़ाने का भी काम तेजी से चल रहा है. कुछ शहरों में ज़्यादा डिमान को देखते हुए विशेश और विशाल कोविर होस्पिटल बनाए जा रहे हैं.